Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है AK Study Villa में। Bihar d.el.ed CBT entrance exam 2022 का आज हम सभी हिंदी का मॉक टेस्ट लगाएंगे, जिसमें हिंदी के क्वेश्चन जो हैं वो 30 एग्जाम में आएंगे और ये 30 जो हैं एक एक क्वेश्चन तीन तीन मार्क्स का होगा, जिससे आपको 90 मार्क्स मिलेंगे। अगर आप गलती करते हैं तो माइनस वन मार्क्स कट जाएगा आपका। तो ध्यान से देखिए और आप सभी को हिंदी में 30 में 30 आएगा, ये मे-, मेरी पूरी गारंटी है। बस आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और हम लोग सभी विषयों का मॉक टेस्ट लगाते रहेंगे, जिससे आपको बिल्कुल डायरेक्टली आपको एग्जाम में प्रॉफिट होगा। तो आइए ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं और मॉक टेस्ट लगाते हैं। सभी सब्जेक्ट का सेक्शन वाइज आपको मॉक टेस्ट मिलते रहेगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो देखिए, यह एक सेट का है, तो उसी सेट से हम लोग एक क्वेश्चन को देख रहे हैं कि कैसे सवाल एग्जाम में आ सकते हैं। तो सबसे पहला सवाल है कि रिक्त स्थान को भरना है, यानी जो खाली स्थान है इसको भरना है, यहाँ क्या होगा। ज्वर के कारण मुझे चलने पर खाली स्थान हो रही है। क्या हो रही है ज्वर के कारण, यानी बुखार के कारण क्या हो रही है? थकावट हो रही है, हंसी हो रही है, खुशी, दुखी। तो इसका राइट आंसर है थकावट हो रही है। ज्वर के कारण क्या हो रही है? थकावट हो रही है। इसका हिंदी में आपको प्रॉपरली अगर आप सही से क्वेश्चन पढ़ें तो आप उसके आंसर दे सकते हैं, ठीक है। ऐसे हम लोग सेक्शन वाइज उपसर्ग प्रत्यय जो भी ग्रामर से क्वेश्चन आएंगे उनके वीडियो एक एक टॉपिक करके भी बनाएंगे। आप वीडियो के शुरू से लेकर अंत तक बने रहें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको 30 में से कितने सही हुए। सेकंड क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए जिसका कोई नाथ ना हो, यानी जिसका कोई नाथ नहीं है। कुनाथ, अन्नाथ, हजारीनाथ, सनाथ। तो राइट आंसर है अन्नाथ। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। सही वर्तनी चुनना है जो कि सही लिखा गया है, और तीन गलती लिखे गए हैं, एक सही लिखे गए हैं। तो सही लिखा गया है हिंदुत्व, यानी ऑप्शन ए जो है वो सही है। दादाजी को बागवानी में खाली स्थान है। अब दादाजी को बागवानी में क्या है? शौक है, प्रश्न है, रुचि है, नियम है। तो उनको बागवानी में क्या है? रुचि है, ठीक है। किसी काम करने में रुचि होता है। अगर शौक भी हो सकता है, लेकिन शौक कब होगा? जब आपको किसी चीज़ का शौक हो, यानी खाने पीने घूमने का, उस चीज़ को। लेकिन अगर कर को किया जाए तो वो रुचि है, जैसे किताब पढ़ने की रुचि है, ठीक है।
तो ये देखिए, ये जो दिया गया है उपयुक्त विकल्प का चयन करिए, इसमें थोड़ी गलती है, आपको सही करना है। मेरी पेंटिंग दस हजारों में बिक गई, तो दस हजारों में देखिए लिखा है हजारों, यानी संख्या रहता है तब हजारों, ये सब का प्रयत्न करते हैं कि पाँचों पाँचों लोगों के लिए पाँचों का देते हैं, तो ऐसे तो इसमें हजार होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन हमारे तीन तीन है, दस हज़ार में बिक गई, दस हज़ार में बिक गए, दसों हज़ार में बिक गए, तो ऑप्शन ए और डी तो होगा नहीं, दसों ये तो ऐसे ही कर दिया गया, जो कि संख्या में तो ऐसे पैसे में होने नहीं चाहिए। तो बिक गई या बिक गए, तो इसका राइट आंसर होगा बिक गई, तो दस हज़ार में बिक गई, ये राइट आंसर होगा। तो अशुद्धि करने के लिए भी आपको एग्जाम में आएगा, तो आप सभी पढ़ के भी इसको विचारपूर्ण से इसका सही आंसर दे सकते हैं। बूढ़ा आदमी अपने खाली स्थान से दुखी है, तो बूढ़ा आदमी अपने क्या जवानी से दुखी रहेगा, जवानी में किसको दुख रहता है, तो बूढ़ा आदमी तो सबसे पहले क्या है बचपन से दुखी है, तो बचपन से क्या दुखी रहेगा, तो अब तो मरने वाला। प्रशंसा से दुखी क्यों होगा, वो तो सही ही रहेगा। तो बूढ़ा आदमी क्या है अपने बुढ़ापा से दुखी रहता है, चलने फिरने या कभी में उसकी क्या होती है दिक्कत होती रहती है। अब देखिए इसका भी देखना है आपको कि यहाँ किसमें दिक्कत है, अंडरलाइन जो सेंटेंस किए गए हैं, शब्द किए गए हैं, उसमें गलती है, आपको सही करनी है। गणतंत्र दिवस की परेड में सैनिक कदम ताल ताले कर रहे थे, ताले तो कदम ताल होता है, तो इसमें देखिए कौन सा ऑप्शन सही है। इसमें देखिए फिर कदमों ताल है, तो <clears throat> इसका राइट आंसर क्या होगा। अब इसमें देखिए फिर इसमें कदमों तालो है, अब कदम तालो एक एक अगर ऐसे ही छाट देंगे तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, कदम ताल होता है, तो कदम ताल कर रहे हैं, ठीक ना। अब देखिए इसमें भी आपको त्रुटि है, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात कीजिए इसमें कोई त्रुटि है किसमें। हम जानते हैं कि परिश्रम का फल सदा ही मीठा होती है, जबकि सदा ही मीठा क्या होता है, होता है, तो सदा ही मीठा होती है कि होता है, इसमें देखना है आपको जिसमें कोई त्रुटि है, जहां त्रुटि है तो मीठा होता है ना, तो मीठा होती है, यहाँ इसका मतलब त्रुटि है। हमको ये सेंटेंस फाइंड आउट करना है जो कि यहाँ त्रुटि है, बाकी सब सही है। आपको बताना था इसमें त्रुटि कहाँ है और उसमें सुधार करना था। अब देखिए इसमें आपको मुहावरे का सही अर्थ बताना है, तो अंधे के हाथ बटेर लगना का इसका मुहावरा का अर्थ क्या होगा। तो ऑप्शन ए है प्रयास से कीमती वस्तु मिलना, बी है अयोग्य होना, सी बिना प्रयास के कीमती वस्तु मिल जाना, या डी सफल होना। तो अंधे के हाथ बटेर लगना, तो अंधे के हाथ मतलब क्या, यानी अंधा इंसान है, अंधा इंसान है, ध्यान से देखिए। अब उसके हाथ में कोई लग गया सामान, हाथ में लग गया तो अंधे क्या, अंधे के हाथ में लग गया यानी उसको दिखाई भी नहीं दे, लेकिन हाथ में लग गया तो इसका मतलब बिना प्रयास के कीमती वस्तु उसको मिल गया, ठीक है, कोई भी प्रयास नहीं किया, तो ये चीज़ उसके साथ है। अगर आप उसे साथ प्रश्न के साथ को रिलेट करेंगे तो आपको सही आंसर जरूर मिल जाएगा, तो ध्यान देते रहिए। अब पर्यायवाची शब्द का चयन करना है, कुबेर, तो कुबेर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो कुबेर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? गिरिराज, महाराज, यमराज, यक्षराज। तो यक्षराज इसका पर्यायवाची शब्द होगा। आप जानते हैं सभी, कुबेर जो है पैसे के सारा चीज करते हैं। एक शब्द देखिए क्या है, जो मोक्ष चाहता हो। अब जो मोक्ष चाहता है उसे क्या कहते हैं? मुमुक्षु। तो इसका मुमुक्षु जो है राइट आंसर है। यश का विलोम शब्द, यश का अपयश, यश का क्या होगा? अपयश। रस का नीरस। देखिए अब फिर से आ गया है त्रुटि, कोई त्रुटि है, अब इसमें कहाँ त्रुटि है आपको बताना है। मोहन ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया, तो इसमें कहाँ त्रुटि है? तो आप सभी को इसमें त्रुटि बताना है। रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया मोहन ने, तो इसको क्या करना है कि ध्यान से पढ़ना है और जानना है। तो मोहन ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया, अपनी पत्नी का या जो गहने बेचकर किया, तो इसका राइट आंसर जो है यानी इसमें त्रुटि है, बी में त्रुटि, अपनी पत्नी की गहने, ठीक ना। दिए गए शब्द का विलोम शब्द देखना है। योग्य, योग्य का क्या होगा? आप योग्य हैं, यानी आप अगर d.el.ed में एग्जाम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आप योग्य हैं सरकारी सीट लेने के लिए। अब जो नहीं है तो क्या है? अयोग्य हैं। तो जो अयोग्य हो जाएंगे, लेकिन सभी को सीट मिलेंगी अगर वो लगातार पढ़ते रहेंगे ऐसे ही तो। अब देखिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। अब देखिए इसमें शुद्ध करना है। शीला मेरी बहन है, वह बच्चों के साथ, वह बच्चों के साथ क्या कर रही है? खेल रहा है। तो अब देखिए पंद्रह में आपको क्या होगा? तब खेल रहा है, यानी शीला मेरी बहन है, वो बच्चों के साथ, यानी शीला खेल रही है, तो शीला खेलेगी, तो पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? अभी देखिए इसमें लिख रहा है कि बच्चों को साथ खेल रही है, बच्चों से साथ खेल रही है, तो गलती लिखा है बच्चों के साथ खेल रही है, ठीक ना। तो फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। आस्तिक का विलोम होगा, आस्तिक क्या होगा? यानी आस्तिक आस्तिक जो भगवान में विश्वास करता है उसका उल्टा होगा नास्तिक, जो भगवान विश्वास नहीं करता। तो सोलह का बी हो जाएगा राइट आंसर। आयात, आयात विलोम शब्द है, तो आयात का क्या होगा? जो सामान आता है अब इधर से जाएगा भी तो जाएगा भी तो क्या होगा? निर्यात होगा। तो सत्रह का सी राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द है, तो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द होगा, तो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो भूमि होगी, ठीक ना, भूमि होगी। पार्थिव शरीर होता है, साध्वी साधु की, साधु को कहा है उसकी पत्नी, यानी जो महिलाएं होती हैं, और चंद्रा तो आप जानते ही हैं। तो पर्यायवाची शब्द भी आ रहा है, तो इसमें ध्यान देने वाली बात है। अब देखिए ये क्या कर रहा है, उन्नीस से बाईस निम्नांकित प्रत्येक प्रश्न में एक एक वाक्य दिया गया है तथा प्रत्येक वाक्य के नीचे चार चार शब्द दिए गए हैं। वाक्य के काले भाग को शुद्ध शुद्ध व्यक्त करने वाली सही शब्द का चयन किया गया है जो विकल्पों में से है। अब देखिए इसमें जो ब्लैक बोल्ड है उसको आपको देखना है। सीमा सुरक्षा बल के जवानों ने जवाबी कार्रवाई करते हुए अनेक उग्रवादियों को मार गिराया। तो इसमें जवाबी के देना है आपको, जवाबी जो है ये त्रुटि इसको सही आपको करना है। आघात, प्रतिघात, प्रहार, आक्रमण। तो राइट आंसर क्या होगा? प्रतिघात, यानी जवाब में जवाबी कार्रवाई की प्रतिघात, यानी उधर से घात हुआ तब आप उसके जवाब में प्रतिघात किए। परीक्षा में सफलता के लिए दृढ़ निश्चय करना, इसके लिए आपको करना है, आवश्यक है। तो दृढ़ निश्चय करना मतलब क्या कि दृढ़ निश्चय आप पहले से ही सोच लिए कि हमको ये परीक्षा निकालना ही निकालना है, तो आपने क्या किया है, कमर कसना, कमर कस लिए हैं पूरे बढ़िया से एकदम अच्छे से कर लिए हैं कि हमको एकदम अच्छे से दौड़ना है, यानी जो भी करना है मन से करना है, दृढ़ निश्चय। सभी को स्वभाव से देखना, महापुरुषों को, महापुरुषों का स्वभाव होता है तो स्वभाव समभाव से देखना। ये देखिए सभी को क्या करना है, तो सभी को क्या करना है कि सभी स्वभाव से एक आंख से देखिएगा, तभी तो महापुरुषों का स्वभाव होता है। सभी महापुरुष क्या करते हैं, सभी को बराबर देखता है, तो एक आंख ना भाना, एक आंख से देखना है, यानी एक आंख से देखने का मतलब है कि सभी लोगों को बराबर बराबर देखना, किसी में कोई भेदभाव नहीं करना। मरने की इच्छा से कहीं अधिक प्रबल होती है जीने की इच्छा, तो इसके बारे में जानना है। तो मरने की इच्छा से कहीं अधिक प्रबल होती है जीने की इच्छा, तो 22 का राइट आंसर होगा जीजी, जिजीविषा, ठीक है। तो 22 का राइट आंसर जिजीविषा होता है, जो जीवन के लिए अपने विष को यानी उसके विचार को प्रकट करते रहता है, जीने की इच्छा। अब देखिए तद्भव शब्द चुनने हैं आपको, तो तद्भव जो शब्द होते हैं वो हिंदी के होते हैं। तद्भव मतलब हिंदी और एक तत्सम होते हैं, तो तत्सम आएगा सम, तो समझिएगा सम से संस्कृत वाला होता है, तो बाकी सब तद्भव होते हैं। जो हिंदी वाले होते हैं तद्भव होते हैं। एक देशज होता है जो देसी होता है, जैसे लोटा है, लाठी है, और एक विदेशज होते हैं जो इनका हिंदी और अंग्रेजी कीजिए तो बराबर ही है, जैसे स्टेशन है, ठीक ना, स्टेशन को टिकट है, टिकट को हिंदी कीजिए अंग्रेजी कीजिए दोनों को बराबर। तो तेईस का इसमें क्या होगा, तो इसमें चौदह होगा, ठीक ना, क्योंकि इसका तत्सम अगर संस्कृत में कहेंगे तो आप इसका भी हो जाएगा चतुर्थांश हो जाएगा, तो चतुर्थांश में इसमें भी चतुर्दशा हो जाएगा, चतुर्थांश चार चौथे भाग को कहते हैं, ठीक ना। तो ये सब सारा चीज। अब ये अग्नि जो है ये क्या है, तत्सम है। निम्नलिखित में कौन सा देशज शब्द है? अब देशज देखिए शब्द आ गया है, तो देशज कौन है? जो हमारे गांव में पला बड़ा है, तो वचन है, व्याकरण है, फुंगी है, घुड़सवार है, तो इसमें फुंगी हमारा जो क्या है ये देशज शब्द है। दाल रोटी में कौन सा समास है? तो देखिए समास आ रहा है तो समास एक बार आपको पढ़ा दिया जाएगा पूरे अच्छे से ताकि आपको समझ में आ जाएगा। तो समास यानी दो ऐसी, दो ऐसे शब्द जिनमें, जिनको विग्रह करने में माइनस ऐसा चिन्ह आपको मिले, या और, और या तथा का बोध हो। जैसे दाल और रोटी दोनों एक साथ अगर रहेंगे तभी, तो ऐसा अगर कभी होगा तो द्वंद्व कहिएगा। राजा और रानी, माता पिता, राम और लक्ष्मण, ठीक ना, राधा कृष्णा, ठीक, दिन और रात, तो नमक मिर्च, ये सब जो एक समान एक साथ हैं, यानी एक साथ आते हैं, एक उनका पहला दूसरा है सुबह शाम, तो सब में द्वंद्व होता है। द्विगु किसे कहेंगे? तो द्विगु उसे कहेंगे जिनमें संख्या से शुरू होता है। जैसे संख्या से शुरू होने वाले शब्द क्या है? त्रिलोक कहा जाएगा संख्या से। देखिए त्रिलोक मतलब त्रि मतलब तीन, चौराहा यानी चौ से चार, चौराहा चार गो राह होगा तो चौराहा यानी संख्या से अगर शुरू होगा तो द्विगु कहलाएगा। अब बहुव्रीहि, बहुव्रीहि मतलब बहुत यानी वीआईपी, जिसके कहा जाएगा तो कोई अन्य व्यक्ति का बोध हो जाएगा। जैसे गजानंद, तो गजानंद कहा जाएगा तो गणेश जी का बोध हो जाएगा। चक्रपाणि विष्णु जी का हो जाएगा। पीताम्बर पीला वस्त्र धारण करने वाला, ठीक ना, मृत्युंजय मृत्यु को जीतने वाला शंकर जी, तो ये सब बहुव्रीहि। क्रमधार्य मतलब कर्म आपका प्रदान करेगा, सबसे पहले आपका कर्म आएगा, जैसे नील कमल, और कमल कैसा है तो नीला है, ठीक ना, चरण कमल यानी कमल जो कमर के जैसा चरण है, तो ये सब क्रमधार्य करेगा। तो ऐसा कभी भी आएगा तो द्वंद्व कहिएगा। अविर्भाव का विलोमार्थी शब्द है, तो इसका विलोमार्थी शब्द होगा तिरोभाव।
अब देखिए आगे अब हम लोग आते हैं सत्ताईस है, जो दायर दायर मुकदमे का बचाव करे या काट करे के लिए हिंदी में शब्द है, तो उसके लिए हिंदी में शब्द है प्रतिवादी। इनमें से कौन सा शब्द उन्नाथक है? तो इनमें से कौन सा शब्द उन्नाथक है? तो इसके लिए उन्नाथक शब्द है लंगोटी। उनतीस, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित काव्य ग्रंथ उर्वशी के रचनाकार हैं, तो उर्वशी के रचनाकार कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। तो my dear friends, अगर आप सभी ने हाल ही में ट्वेल्थ पास किया होगा तो आप सभी लोग अर्धनारीश्वर चैप्टर पढ़े होंगे। दिगंत भाग दो में अर्धनारीश्वर में रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई कहानी निबंध है जिसमें पुरुष और स्त्री के ऊपर है, उसमें एक नंबर ऑब्जेक्टिव में ये बात रामधारी सिंह दिनकर के बारे में लिखी गई है, ठीक ना। अब यहीं पर लिखा है ज्ञानपीठ पुरस्कार, अगर पूछ देगा इन्हीं से रिलेटेड साहित्य अकादमी पुरस्कार, तो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है संस्कृति के चार अध्याय पर। इनमें से कौन सा शब्द तलवार का समानार्थक शब्द है? तो तलवार का समानार्थक शब्द है वल्लभ, ठीक है। तो ये थे हिंदी मॉक टेस्ट जो कि तीस प्रश्नों का ये सेट था। ऐसे ही सभी सेटों का आपको इस पे वीडियो मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो के अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही पढ़ते रहिए और सरकारी सेट लेकर आइए। धन्यवाद।